Hey everyone, welcome back to the channel. Guys, आज का जो वीडियो होने वाला है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है बिकॉज आज की वीडियो में हम सीखेंगे कि कैसे आप अपनी WordPress website में पॉपअप्स को ऐड कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, जो पॉपअप्स होते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी website के लिए लीड कलेक्ट करने के लिए, बिकॉज जो पॉपअप्स हैं उस पर ज़्यादा से ज़्यादा डील, ज़्यादा से ज़्यादा ऑफर्स या फिर डिस्काउंट्स यानी अट्रैक्टिव इंफॉर्मेशन दिखा सकते हैं और at the same time user से उनकी जो इन्फॉर्मेशन है वो भी कलेक्ट कर सकते हैं। अभी पॉपअप्स बनाने के लिए बहुत ज़्यादा कोई टेक्निकल नॉलेज होने की रिक्वायरमेंट नहीं है और WordPress में ये बहुत ही ईजी वे है और बहुत ही ईजी तरीका है जो मैं बताने वाला हूँ कि आप अच्छे से अच्छा पॉपअप, मल्टीपल टाइप्स के पॉपअप बना सकते हैं ईजिली, वो भी बिना किसी हैसल के। तो बने रहिएगा वीडियो के साथ लास्ट तक बिकॉज सारे स्टेप्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है और बहुत ही ईजी है। तो चलिए चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और देखते हैं कि इस प्रोसेस को कैसे करना है। तो यहाँ पर आ चुके हैं हम अपनी कंप्यूटर स्क्रीन के अंदर और सबसे पहले हम लोग जाएंगे डैशबोर्ड में। स्टेप नंबर वन यह है कि आपको एक प्लगइन इंस्टॉल करना है। तो प्लगइन इंस्टॉल करने के लिए आप आएंगे प्लगइन्स के सेक्शन में और क्लिक करेंगे ऐड न्यू पर। ये जो प्लगइन है बिल्कुल लाइट वेट प्लगइन है, कोई भी ज़्यादा अननेसेसरी कोड आपकी website पे नहीं डालता और आप बहुत ही ईजिली इसको यूज़ कर सकते हैं। सर्च बार में आपको लिखना है popup Builder और जैसे ही आप इसको लिख के सर्च करेंगे तो आपके सामने स्क्रीन पर बहुत सारे ऑप्शंस आएंगे, जिसके अंदर जो सेकंड वाला ऑप्शन है ये आपको चूज करना है popup Builder. ये इसका आइकन है, यहाँ से आपको इंस्टॉल करना है और इंस्टॉल होने के बाद इसको आप एक्टिवेट भी कर लेंगे। तो जैसे ये इंस्टॉलेशन ख़त्म होती है हम इसे एक्टिवेट कर लेंगे। तो ये था स्टेप नंबर वन, जिसके अंदर हमने एक popup plugin को, popup Builder plugin को इंस्टॉल किया। अब चलते हैं स्टेप नंबर टू पर, जिस पर हम लोग एक पॉपअप क्रिएट करेंगे और स्टेप नंबर थ्री में उसको integrate करेंगे। तो स्टेप टू में पॉपअप क्रिएट करना है। प्लगइन को इंस्टॉल करने के बाद लेफ्ट साइड में आपको इस तरह का एक ऑप्शन दिखेगा, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और जाना है ऑल पॉपअप्स में। यहाँ पर जब आप ऑल पॉपअप्स में आएंगे तो बाय डिफ़ॉल्ट आपके पास कोई भी पॉपअप क्रिएटेड नहीं होगा एज सच। ये देखिए यहाँ पर no popups found, no popups found, यहाँ पर कोई भी पॉपअप नहीं है। इस तरह का कोई भी आप नोटिफिकेशन आता है तो आप इसको क्रॉस कर सकते हैं सो दैट आपकी जो स्क्रीन है वो ज़्यादा से ज़्यादा क्लियर रहे और आप ज़्यादा से ज़्यादा व्यूइंग एंगल और व्यूइंग एरिया आपको मिलता रहे। तो देखिए ये इसका लेटेस्ट इंटरफेस है। इस पर ऑलरेडी मैंने एक वीडियो बनाई थी पर उसमें इंटरफेस में अब काफ़ी चेंज आ गया है, इसीलिए हम लोग 2022 में इस पर एक और वीडियो बना रहे हैं। यहाँ पर आपको पॉपअप ऐड करने के लिए ऐड न्यू पर क्लिक करना है, यहाँ से आप क्लिक कीजिए। अब बहुत ही ध्यान से समझिएगा दोस्तों कि क्या इसमें समझने वाली चीज़ है। ये देखिए, सबसे पहले जैसे ही हमने ऐड न्यू पॉपअप किया, हमसे टाइप ऑफ पॉपअप पूछा जा रहा है कि इमेज, HTML, Facebook का कुछ दिखाना है, सब्सक्रिप्शन पॉपअप बनाना है या फिर मोर आइडियाज़। अभी के लिए हम एक इमेज पॉपअप बनाएंगे, यानी एक इमेज को हम हमारे पॉपअप में शो करेंगे सो दैट यूज़र को उस डील के बारे में पता चल पाए। तो यहाँ से हम क्लिक करेंगे इमेज पर इमेज पर क्लिक करने के बाद हम आ जाएंगे इसके नेक्स्ट स्क्रीन पर, जिसके अंदर हमें इस popup का एक नाम देना है और बेसिक सेटिंग्स करनी है। तो यहाँ पर ऐड टाइटल में हम देंगे इमेज popup, आप कोई भी नाम दे सकते हैं, ये आप ही के रेफरेंस के लिए यूज़र को नहीं दिखाई देगा। और यहाँ पर इसके बाद नीचे हम आएंगे, यहाँ पर देखिए नीचे थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर अब ऑप्शन है इमेज सेटिंग्स, यानी जो इमेज का popup आपने चूज़ किया है तो आपको एक इमेज यहाँ पर लगानी है। तो उसको लगाने से पहले हम बाकी सेटिंग देख लेते हैं। डिस्प्ले रूल्स, डिस्प्ले रूल्स का मतलब है कि आपको इस popup को अपनी website में कहाँ कहाँ दिखाना है। तो हम यहाँ पर रूल लगाते हैं, हमें सिर्फ होम पेज पर दिखाना है। तो अभी होम पेज यहाँ पर सेलेक्टेड नहीं है तो हम इसको कर देते हैं ऑल पेजेस, यानी जो पेजेस हैं उस पर दिखाना है, पोस्ट पर नहीं दिखाना, ऑल पेजेस, इस पर हम क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पर आप देखेंगे ये तो हुआ पेज के बारे में। अब आते हैं इवेंट, ये popup कब दिखाई देगा। अगर आप पेजेस पे दिखा रहे हैं तो ये popup कब दिखाई देगा, उसके लिए आपको इवेंट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखिए कुछ ऑप्शन है। ऑन लोड का मतलब जैसे ही पेज लोड होगा popup दिखाई देगा automatically. Set by CSS class, कोई सीएसएस क्लास कॉल होगी तब दिखाई देगा। ऑन क्लिक, किसी बटन पे किसी टेक्स्ट पे क्लिक होगा तो दिखाई देगा, या ऑन होवर यानी किसी एलिमेंट पे होवर यानी माउस ले जाएंगे तब दिखाई देगा। अभी के लिए जो हम सीख रहे हैं वो है क्लिक पर, यानी बटन पर हमें popup को ट्रिगर करवाना है। तो यहाँ पर ऑन क्लिक पर क्लिक करेंगे। ऑन क्लिक सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर जो ये दूसरा ऑप्शन है इसको आप एज इट इज छोड़ सकते हैं, इसको कोई भी आपको सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, बिकॉज popup क्रिएट करने के बाद हम ऑलरेडी एक जो क्लास इसकी बनेगी उसको यूज़ करेंगे। तो यहाँ पर सिर्फ हमें इवेंट सेलेक्ट करना है ऑन क्लिक, जो बटन पर हम करेंगे। अब आप कंडीशन देख सकते हैं कि कंडीशन में अगर आप इसका एडवांस वर्जन लेना चाहते हैं तो आप इसको ले सकते हैं, जिसमें GeoTargeting, advance targeting, but as such हमें ज़रूरत नहीं है। बिहेवियर आफ्टर स्पेशल इवेंट, यानी popup में कोई भी एक स्पेशल इवेंट अगर आप करवाना चाहते हैं या popup के बाद कोई स्पेशल इवेंट करवाना चाहते हैं तो आप इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल कि कॉन्टैक्ट फॉर्म 7, जो हम अगली वीडियो में सीखेंगे कि कैसे आप popup में कॉन्टैक्ट फॉर्म 7 को लगा सकते हैं। तो अभी के लिए एज सच कोई स्पेशल इवेंट नहीं है। यहाँ से डिज़ाइन पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस हैं, जैसे जेड इंडेक्स, थीम कौन सी आपको सेलेक्ट करनी है, उसके अलावा आप यहाँ पे कलर चेंज कर सकते हैं, ओपेसिटी कर सकते हैं, काफ़ी सारी चीज़ें हैं। ठीक है, आप यहाँ पर देखेंगे क्लोजिंग, क्लोजिंग में भी आप अपना बहुत सारे आइकन, तो इस पर डिटेल वीडियो जो है वो हम बहुत जल्द लेकर आएंगे, पर अभी के लिए सिर्फ हम सीख रहे हैं कि popup कैसे लगाते हैं। तो इतनी जो सेटिंग्स हमने की है वो सफिशिएंट है। हमने डिस्प्ले रूल्स, इवेंट और कंडीशन को सेट कर दिया है। अब इमेज की बात आती है तो यहाँ पर एक मैं इमेज डाल देते हैं, तो इमेज पर क्लिक करते हैं और एक आपको दिखाने के लिए मैंने एक ऑफर यानी डिस्काउंट की एक डमी इमेज डाउनलोड कर रखी है, उसी को हम सेट करते हैं। यहाँ पर ये इमेज है मेगा सेल की, चूज़ इमेज, और यहाँ पर ये इमेज सेट हो गई। अब इसके बाद सारी चीज़ें होने के बाद आप जाइए ऊपर और यहाँ पर पब्लिश के बटन पर क्लिक कर दीजिए। तो पब्लिश के बटन पर क्लिक करने के बाद ये जो popup है ये क्रिएट हो जाएगा। तो ये था स्टेप नंबर 2 जिसमें हमने popup को क्रिएट किया। अब चलेंगे स्टेप नंबर 3 पर, जिसके अंदर हम जो बटन है उस पर इस popup को लगाएंगे। तो इसके लिए आपको वापस क्लिक करना है ऑल पॉपअप्स पर।
वापस चलिए ऑल पॉपअप्स पर, और यहाँ पर आपको ये जो शॉर्ट कोड है इसके राइट साइड में लिखा हुआ है क्लास। क्लास को उठाना है, यहाँ से क्लास को कॉपी कीजिए और हम जो लगाने वाले हैं इस popup को वो इस कॉन्टैक्ट अस के बटन पर लगाएंगे। चेंज करेंगे इसका टेक्स्ट, इस बटन पर लगाएंगे। तो इसके लिए हम करते हैं एडिट विद एलिमेंटर। ये हमारा स्टेप थ्री है जिसके अंदर हम इस popup को integrate कर रहे हैं हमारे बटन पर और देखेंगे कि क्या फिर इस बटन पर क्लिक करने के बाद ये popup आता है या फिर नहीं। यहाँ पर आपके सामने एलिमेंटर की विंडो लोड हो गई है। इस बटन पर एडिट पर हम क्लिक करते हैं और यहाँ पर सबसे पहले क्लास लगाते हैं। तो क्लास के लिए चलते हैं एडवांस में और यहाँ सी एस एस क्लास का जो ऑप्शन आपको दिख रहा है यहाँ पर उसको पेस्ट कर दीजिए। कंटेंट में चल के इसको हम क्लिक करते हैं get special special offer in our sale, for example हम ऐसा कुछ लिखते हैं। यहाँ से हम इसको नीचे जाके अपडेट कर देते हैं। तो ये हमारा स्टेप थ्री कंप्लीट हो गया कि हमने इसको integrate कर दिया। अब इसको टेस्ट करते हैं कि क्या इस पर क्लिक करने पर एक popup हमारे सामने आ रहा है या फिर नहीं। तो चलते हैं website पर, इसका प्रीव्यू देखते हैं। और अब हम अगर इसको क्लिक करते हैं यहाँ पर इस बटन को, तो देखिए ये हमारे सामने एक popup आ गया है। मतलब पहले कुछ भी नहीं था, या अब एकदम एक popup आ गया और popup के अंदर हमारी वही इमेज है जो हमने सेट की है और यहाँ पर एक क्लोज का बटन है। अगर आप बाहर भी क्लिक करेंगे तो भी क्लोज हो जाएगा और अगर आप इस क्लोज के बटन पर क्लिक करेंगे तो भी ये क्लोज हो जाएगा। तो यहाँ पर हमने ये सीखा इस वीडियो के अंदर कि कैसे आप किसी बटन पर popup लगा सकते हैं अपनी WordPress website में बहुत ही इजीली और उसमें कोई भी जो आपकी इमेज है, ऑफर, डिस्काउंट, किसी भी तरह की इमेज हो सकती है, वो लगा सकते हैं। देखा आपने कितना इजी प्रोसेस था। अगर आपको भी ऐसे ही इजी प्रोसेस और ऐसे ही इजी मेथड्स जानने हैं तो अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को दबा दो, सो that हमारी आने वाली जितनी भी वीडियोज़ हैं उनका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। मिलता हूँ आपसे एक और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, thank you so much, have a nice day.